Hello, good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बसीन की संधि के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, बसीन की संधि को बेसिन की संधि भी बोल सकते हैं, ठीक है। और ये आधुनिक भारत का एक महत्वपूर्ण पार्ट है। और जो आंग्ल मराठा युद्ध हो रहे थे उन्हीं में मतलब जो संधियां हो रही थी उन्हीं में से एक ये महत्वपूर्ण संधि है जो हम इस वीडियो में आपको पढ़ाएंगे। तो देखिए, आंग्ल मराठा युद्ध हम आपको सारे पढ़ा चुके हैं। इससे पहले भी जो मतलब जैसे कि मराठों का पतन हुआ, उसके बाद पेशवा सॉरी सबसे पहले जैसे कि मुगलों का पतन हुआ, उसके बाद जैसे कि पेशवा है, मराठा है, ये उभर कर आए और फिर अंग्रेज़ों को इनसे लड़ना पड़ा था। और बीच में जो संधियां हुई थी वही हम आपको आ, मतलब स्टेप बाय स्टेप पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो एग्जाम में कई बार इन संधियों के बारे में पूछ लेते हैं। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको सालबाई की संधि के बारे में बताया था, ठीक है। तो आ, मतलब जो सालबाई की संधि हुई थी ये है अंग्रेज़ों और मराठों के बीच में हुई थी। और इस, इस संधि के बाद अंग्रेज़ और मराठा हैं ये मतलब कि 20 वर्षों तक शांति बनाए रखते हैं, इनके बीच में कोई भी युद्ध वगैरह नहीं होता है। और वैसे देखें तो ये जो मतलब एक तरह से ऐसा मान सकते हैं कि अब जो अंग्रेज़ लोग हैं वो उत्तरी भारत में किसी दूसरी शक्ति से उलझ गए थे, वो अपना विस्तार, अपना ध्यान उधर लगा लेते हैं और मतलब 20 वर्षों तक इन दोनों के बीच में कोई लड़ाई नहीं होती है, ठीक है। लेकिन बात क्या है कि सालबाई की संधि के बाद 20 वर्ष तक 20 वर्ष तक शांति तो बनी रही, लेकिन इस समय में क्या होता है कि मराठा अपने अन्य शत्रुओं से निपटते रहे और नाना फडणवीस के नेतृत्व में उत्तरी और दक्षिणी भारत में मराठों का प्रभाव है वह फैलने लगा था। और इस अवधि में जो महाजी सिंधिया है उसकी शक्ति में भी वृद्धि हुई और जो पेशवा है उसकी शक्ति में ह्रास हुआ था। पेशवा जो माधवराव द्वितीय, इसके काल में नाना फडणवीस मारा मराठा संघ का जो आ, मतलब सर्वे सर्वा बन जाता है और सत्रह सौ छियानवे में पेशवा माधवराव सेकंड की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और बाजीराव द्वितीय है वह पेशवा की मनसब पर बैठता है। तो इसी टाइम पे क्या होता है कि मराठों में आपसी संघर्ष हो, हो जाता है, क्योंकि मतलब एक और तो जो मराठा सरदार है नाना फडणवीस है, एक और महाजी सिंधिया है, दोनों ही शक्तिशाली है, तो दोनों वो मतलब एक दूसरे को टक्कर देने लगे थे। अब क्या होता है कि पेशवा बाजीराव द्वितीय वह बहुत ही मतलब अयोग्य व्यक्ति था और 1800 ईस्वी में नाना फडणवीस की भी मृत्यु हो जाती है। जब तक नाना फडणवीस जीवित रहा उसने मराठों को एकता में बनाए रखा और अब उसकी मृत्यु के बाद जो मराठा सरदार हैं उनमें मतलब संघर्ष प्रारंभ हो जाता है। तो संघर्ष तो वैसे देखें तो नाना फडणवीस और इसमें महाजी सिंधिया में भी चल ही रहा था, लेकिन फिर भी इन्होंने एक दूसरे को दबाए रखा, बाहर नहीं आने दिया। लेकिन जैसे ही नाना फडणवीस की मृत्यु हो जाती है तो फिर से ये मतलब मराठों, मराठा सरदारों में आपसी संघर्ष हो जाता है और दो मराठा सरदार जैसे कि एक तो ग्वालियर का शासक दौलतराव सिंधिया और इंदौर का शासक जसवंत राय होलकर, इनके बीच का मतलब तेज वाली प्रतिस्पर्धा उत्पन्न हो जाती है। और मतलब वो ये प्रतिस्पर्धा होती है कि भाई पेशवा पे किसका प्रभाव रहे, और पेशवा तो वैसे ही मतलब अयोग्य था, बाजीराव जो सेकंड था वह तो वैसे ही अयोग्य था, तो मतलब ये दोनों लोग थे जसवंत राव होलकर और दौलत राय सिंधिया, ये इन दोनों में होड़ मच गई। पेशवा बाजीराव द्वितीय वह निर्बल व्यक्ति तो था ही, अतः वह भी किसी शक्तिशाली मराठा सरदार का संरक्षण चाहता ही चाहता था, अतः उसने दौलत राय सिंधिया के संरक्षण में वह मतलब चला जाता है। और अब क्या होता है कि बाजीराव और सिंधिया ने होलकर के विरुद्ध मतलब संयुक्त मोर्चा बना लिया। होलकर के लिए ये स्थिति बहुत ज़्यादा असहनीय हो गई, जिसके कारण 1802 के प्रारंभ में सिंधिया व होलकर के बीच युद्ध छिड़ जाता है। और जब होलकर मालवा में सिंधिया की सेना के साथ युद्ध में व्यस्त था तो पूना में पेशवा ने होलकर के भाई बिट्ठू जी की हत्या करवा दी। अतः होलकर अपने भाई का बदला लेने पूना की ओर जाता है और पूना के पास होलकर ने पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेनाओं को पराजित कर दिया और एक विजेता की भांति पूना में प्रवेश किया। होलकर ने राघोबा जो रघुनाथ राव था उसका जो दत्तक पुत्र था अमृतराव, उसके बेटे विनायक राव को पेशवा घोषित कर दिया। ठीक है, पेशवा है वह भयभीत हो गया और भागकर बसीन, बसीन कहाँ पे है? बम्बई के पास अंग्रेजों की एक बस्ती थी, वहाँ पे चला जाता है। बसीन में उसने वेलेजली से प्रार्थना की कि वह उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे। तो वेलेजली भारत में कंपनी की सर्वोसर्वी जो सत्ता है वह स्थापित करना चाहता था। अब देखिएगा जो राघोबा है वह भी भाग के कहाँ गया था? अंग्रेजों के पास ही गया था। इसी प्रकार से उस, उसका जो दत्तक बेटा है वो भी वहाँ पे जाता है। और मैसूर की शक्ति नष्ट करने के बाद अब मराठों में उसके एकमात्र प्रतिद्वंदी रह गए थे। ठीक है, अतः वह मराठा राजनीति में हस्तक्षेप करने का अवसर ढूंढ रहा था वेलेजली, और पेशवा द्वारा प्रार्थना करने पर वेलेजली को अवसर मिल गया। वेलेजली ने पेशवा के समक्ष शर्त रखी कि यदि वह सहायक संधि स्वीकार करे तो उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे सकते हैं वो। तो पेशवा ने वेलेजली की शर्त को स्वीकार कर लिया और 31 दिसंबर 1802 ईस्वी में ये संधि होती है पेशवा और कंपनी के बीच में, और यही बसीन की संधि कहलाती है। ठीक है, तो ये था मतलब बसीन की संधि। अब देखिएगा हम आपको डिटेल से बताते हैं। तो 1802 के प्रारंभ में सिंधिया और होलकर के बीच युद्ध छिड़ जाता है। जब होलकर मालवा में सिंधिया की सेना के साथ युद्ध में व्यस्त था, पूना में पेशवा ने होलकर के भाई बिट्ठू जी की हत्या कर दी और होलकर अपने भाई का बदला लेने पूना की ओर चला पड़, चल पड़ा। पूना के पास होलकर ने पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को पराजित किया और एक विजेता की भांति पूना में प्रवेश किया। होलकर ने राघोबा के दत्तक पुत्र अमृत राव के बेटे विनायक राव को पेशवा घोषित किया। पेशवा भयभीत हो गया और भागकर बसीन चला जाता है। बसीन में उसने वेलेजली से प्रार्थना की कि वह उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे। वेलेजली भारत में कंपनी की सर्वस्वी जो सत्ता वह स्थापित करना चाहता था। मैसूर की शक्ति नष्ट करने के बाद अब मराठे ही उसके एकमात्र प्रतिद्वंदी रह गए थे, अतः वह मराठा राजनीति में हस्तक्षेप करने का अवसर ढूंढ रहा था। पेशवा द्वारा प्रार्थना करने पर वेलेजली को अवसर मिल गया। वेलेजली ने पेशवा के समक्ष शर्त रखी कि यदि वह सहायक संधि स्वीकार कर ले तो उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे सकता है। ठीक है, और मतलब वो शर्त स्वीकार कर लेता है और 31 दिसंबर 1802 को कंपनी और पेशवा के बीच बसीन की संधि होती है। बसीन की संधि की जो शर्तें थी वो देख लीजिएगा। पेशवा अपने राज्य में 6000 अंग्रेज सैनिकों की एक सेना रखेगा तथा इस सेना के खर्चे के लिए 26 लाख रुपए वार्षिक आय का भूभाग अंग्रेजों को देगा। पेशवा ने अंग्रेजी संरक्षण स्वीकार कर भारतीय तथा अंग्रेज पदातियों की सेना को पूना में रखना स्वीकार किया। पेशवा बिना अंग्रेजों की अनुमति के मराठा राज्य में किसी अन्य यूरोपियन को नियुक्ति नहीं देगा और न अपने राज्य में रहने की अनुमति देगा। पेशवा ने सूरत नगर कंपनी को दे दिया। पेशवा ने निजाम से चौथ प्राप्त करने का अधिकार छोड़ दिया और अपने विदेशी मामले कंपनी के अधीन कर दिए। पेशवा के जो निजाम और गायकवाड़ के साथ झगड़े हुए थे, उन झगड़ों के पंच निपटारे का कार्य कौन करेगा? कंपनी। भविष्य में किसी राज्य के साथ युद्ध संधि या फिर कोई पत्र व्यवहार है वह बिना अंग्रेजों की अनुमति के वह नहीं करेगा। ठीक है, तो ये थी आपकी बसीन की संधि और उसकी शर्तें। अब देखिएगा जो बसीन की संधि है मतलब उसके उसका महत्व क्या रहा। ठीक है, तो बसीन की संधि है ना, ये भारतीय इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी और इस संधि के द्वारा पेशवा ने मराठों के सम्मान और स्वतंत्रता को अंग्रेजों के हाथों में बेच दिया। यही होता आया है। ठीक है, और इससे क्या होता है कि मराठा शक्ति की प्रतिष्ठा को भी धक्का लगे लग, लगा था, किंतु अंग्रेजों के लिए संधि अत्यधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हुई थी। ठीक है, क्योंकि अब फिर से वो मराठों के मतलब मराठों के जो आपसी मतभेद हैं उनमें वो लोग आ गए थे, इसका फ़ायदा तो वो उठाएंगे ही उठाएंगे, तो उनको दबाव में लेके और वो अपना प्रभाव वहाँ पे रखेंगे, अपनी मनचाही वो लोग वहाँ पे करेंगे। ठीक है, तो ये थी बसीन की संधि। आगे के वीडियो में हम आपको अन्य किसी संधि के बारे में पढ़ाएंगे और मतलब वैसे हमने ये जो द्वितीय मराठा युद्ध है ये भी हमने आपको पढ़ा दिया। मतलब वैसे देखिए तो जितने भी आंग्ल मराठा युद्ध हैं वो तो हमने आपको वैसे ही पढ़ा दिए हैं, बस आप संधियों के बारे में हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। तो आप जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो वो आप देखना, आपके जो संधियाँ हैं वो समझ में आएंगी और आंग्ल मराठा युद्ध है वो वाले वीडियोज भी आप देखोगे तो आप संधि को अच्छे से इंटरलिंक कर पाओगे। ठीक है, तो आ, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो बने रहे हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।